परिचय वृत जयामिती के क्षित्र में एक महतपून आकार है इन वस्तूओं को देखो पिज़ा, पहिया, बड़ा चक्र, सिक्का, डिस्क, थाली ये सभी वृत के उधारन है आज हम वृत और उसकी विशेश्टाओं का अध्ययन करेंगे आईए शुरू करें उध्गेश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वृत के केंद्र और त्रिज्या को परिभाशित करना वृत के अभियंतर और बहिर भाग को जानना वृत की जीवा और व्यास को जानना दीर्ख चाप और लगु चाप का वड़न करना वृत की परिधी को परिभाशित करना वृत खंड और त्रिज्य खंड में विभेत करना जीवा द्वारा एक बिंदू पर अंतरित कोण का वड़न करना केंद्र से जीवा पर लंब खीजना बराबर जीवाओं और केंद से उनकी दूरी को समझना वृत्य के चाप दोरा अंतरित कोण का वर्लन करना चक्रिय चत्रभुज का वर्लन करना परिभाशा इस वृत्य को देखिए अब वृत्य में इस बिंदू को देखिए यह एक निश्चित बिंदू है और इसे वृत्य का केंदर कहते हैं इस बिंदू से हम त्रिज्या बना सकते हैं वृत्य के केंदर को वृत्य के किसी बिंदू से मिलाने वाली रेखा वृत्य की त्रिज्या होती है इस साकृति में O-P त्रिज्या है अब इस घड़ी को देखिए यह आकार में गोल है या हम कह सकते हैं कि यह आकार में वृत्तकार है वृत्तिका अभियंतर और बहिरभाग वृत्ति जिस तल में इस्थित होता है उसे तीन भागों में विभाजित करता है अभियंतर बहिरभाग और वृत्तिय क्षेत्र आईए इन्हें एक एक करके देखें अभियंतर वृत्ति के भीतर का क्षेत्र वृत्ति का अभियंतर कहलाता है बहिरभाग वृत्ति के बाहर का क्षेत्र वृत्ति का बहिरभाग कहलाता है वृत्य एक्षेत्र वृत्य और इसका अभियंतर क्षेत्र से मिलकर वृत्य एक्षेत्र बनता है जीवा और व्यास यदि आप वृत्य पर कोई दो बिंदू P और Q लें और उन्हें मिला दें तो रेखा खंड P Q को वृत्य की जीवा कहते हैं जो जीवा वृत्य के केंदर से होकर जाती है उसे वृत्य का व्यास कहते हैं वृत्य की सबसे बड़ी जीवा उसका व्यास कहलाती है व्यास वृत्य की सबसे लंबी जीवा होती है और त्रिज्या के दो गुने के बराबर होती है यहां हम देख सकते हैं कि A, P, एक वियास है दीर्ग चाप और लगु चाप इस आकरिती को देखिए, यहां एक चाप है एक चाप वृत्य का भाग होता है यह हम कह सकते हैं कि वृत्य के दो बिंदूओं के बीच का टुकड़ा चाप होता है चाप दो तरह के होते हैं, दीर्ख चाप और लगुचाप लंबा वाला दीर्ख चाप कहलाता है, यहां A, Q, B एक दीर्ख चाप है और छोटा वाला लगुचाप कहलाता है, A, B लगुचाप है चाप को इस चिन्न से प्रदशित किया जाता है परिधी, त्रिज्य खंड और वृत्य खंड किसी वृत्य की परिधी उसकी वाहे भाग की कुलदूरी होती है इसे वृत्य का परिमाप कहा जा सकता है वृत्य के दो मुख्य खंड होते हैं पिज़ा खंड और वो खंड जो किसी जीवा से बना हो पिसा खंड को वृत्य खंड कहते हैं और जीवा द्वारा बने हुए वृत्य के खंड को वृत्य खंड कहते हैं त्रिजे खंड दो प्रकार के होते हैं लगू त्रिजे खंड और दीर्ग त्रिजे खंड त्रिजे खंड की ही तरहा वृत्य खंड भी दो प्रकार के होते हैं लगू वृत्य खंड और दीर्क वृत्य खंड अब इस वृत्य को देखो यहां दो चाब बराबर हैं इसलिए ये दोनों अर्ध वृत्य हैं जीवा द्वारा एक बिंदू पर अंतरित कोण O के इंदरवाले एक वृत्य में एक रेका खंड A, B और बिंदू C जो रेका A, B पर स्थितना हो लीजिए A, C और B, C को मिला दीजिए यहां A, B एक जीवा है और कोण A, C, B जीवा A, B द्वारा अंतरित कोण है तथा कोण A, O, B जीवा A, B द्वारा केंदर पर अंतरित कोण है यदि एक वृत्य में बराबर लंबाई की एक या एक से अधिक जीवा खीच कर उनके द्वारा केंदर पर अंतरित कोणों को मापें तो हम देखेंगे कि उनके द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण भी बराबर है इस सम्बंद से हमें प्रमें प्राप्थ होता है जिसके अनुसार वृत्ति की बराबर जीवाएं केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करती है प्रमें आईए इस प्रमें को सिध्ध करें दिया है एक वृत्त जिसका केंद्र O है, इसकी दो बराबर जिवाएं PQ और RS है सिद्ध करना है कोण POQ बराबर कोण ROS के उपति त्रिभुज POQ और ROS में OP बराबर OR क्यूंकि ये दोनों वृत्त की तरिज्जाएं है OQ बराबर OS ये भी वृत्त की तरिज्जाएं है PQ बराबर RS दिया है अताह SSS सरवांग समता नियम के नुसार त्रिभुज POQ त्रिभुज ROS के सरवांग सम है ये प्रदान करता है कोण POQ बराबर कोण ROS वो एस, क्योंकि सरवांगसम त्रिभुजों के संगत भाग सरवांगसम होते हैं, अगला प्रमय उप्रोक्त प्रमय का विलोम है, इसके अनुसार यदि जीवाओं द्वारा वृत्ति के केंद्र पर अंतरित कोण बराबर हो, तो जीवाएं भी बराबर होंगी, प्रमय, आईए अब विलोम को सिध्ध करें, दिया है एक वृत्ति जिसका केंद्र O है, इसके दो बराबर कोण P O Q और कोण R O S हैं, सिध्ध करना है P Q बराबर R S, ओपत्ति, त्रिभुज P O Q और R O S में, O P बराबर O R क्यूंकि ये दोनों वृत्ति की तरिचाय हैं, O Q बराबर O S ये भी वृत्ति की तरिचाय हैं, कोण P O Q बराबर कोण R O S दिया है, इसलिए SAS सरवांग समता नियम के अनुसार त्रिभुज POQ त्रिभुज ROS के सरवांग सम है ये प्रदान करता है PQ बराबर RS क्योंकि सरवांग सम त्रिभुजों के संगत भाग सरवांग सम होते हैं केंदर से जीवा पर लंब अगला प्रमय पताता है कि एक वृत्त के केंदर से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समदूई विभाजित करता है इसका विलोम है एक वृत्त के केंदर से जीवा को समदूई विभाजित करने के लिए खीची गई रेखा जीवा पर लंब होती है आईए इसे सिध्ध करते हैं कलपना कीजिए कि PQ एक वृत्त की जीवा है जिसका केंद्र O है और O M के मध्ध बिंदू से मिला हुआ है सिध्ध करना है O M लंबवत है PQ के उपत्ति O P और O Q को मिला दीजिए त्रिभुज O P M और O Q M में O P बराबर O Q क्योंकि ये एक ही वृत्त की त्रिज्जाए है P M बराबर Q M क्योंकि ये जीवा का मध्ध बिंदू है O M बराबर O M उभै निष्ठ अता सरवांग समता नियम के नुसार त्रिभुज O P M त्रिभुज O Q M के सरवांग सम है इससे प्राब्थ होता है कोण O M P बराबर कोण O M Q बराबर 90 डिग्री क्योंकि सरवांग सम त्रिभुजों के संगत भाग सरवांग सम होते हैं प्रमे यदि हमारे पास तीन असरेखी बिंदू हैं तो इस प्रमे के अनुसार तीन दिये हुए असरेखी बिंदूओं से होकर जाने वाला एक और केवल एक वृत है रेखा पर लंब यदि हम P Q और इसके बाहर एक बिंदू R लेते हैं हम जानते हैं कि रेखा पर आप परिमित संख्या में बिंदू जैसे P 1, P 2, M, P 3 और P 4 होते हैं इन बिंदूओं को बिंदू R से मिला दीजिए हम देख सकते हैं कि R, M, P Q पर लंबवत है फिर P Q की R से दूरी R, M है यह हम कह सकते हैं कि किसी बिंदू से किसी रेखा तक की लंबवत दूरी रेखा से बिंदू की दूरी के पराबर होती है समान जीवाएं और उनकी केंदर से दूरिया प्रमय वृत्य की समान जीवाएं केंदर से समान दूरी पर होती है आईए इसको सिध्ध करें एक वृत्य की कल्पना करें जिसका केंदर O है इसकी समान लंबाई की दो जीवाएं A, B और C, D हैं अब केंदर से A, B और C, D लंब खींचे जो उन्हें L और M पर प्रतिछेद करता है अता हमें सिध्ध करना है कि O, L बराबर O, M, O, B और O, D को मिला दीजिए हम जानते हैं कि A, B बराबर C, D जो की दिया है B, L बराबर A, B बटे दो केंदर द्वारा किसी जीवा पर खींचा गया लंब उसे समदूई विभाजित करता है इसी प्रकार D, M बराबर D, C बटे दो अता B, L बराबर D, M त्रिभुज O, B, L और O, D, M की कल्वना कीजिए O, B बराबर O, D ये समान वृत्ति की द्रिज्जाएं है B, L और D, M सिद्ध है कौन O, L, B बराबर कौन O, M, D बराबर 90 दिक्री जो की दिया है इसलिए सर्वांग समता के नियम S, S, A द्वारा त्रिभुज O, B, L, T्रिभुज O, D, M के सर्वांग सम है ये इंकित करता है O, L बराबर O, M सर्वांग सम त्रिभुजों के संगत भाग C, P, C, T अता एक वृत्ति की समान जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती है इस प्रमय का विलोम कहता है कि एक वृत्ति के केंद्र से समान दूरी परिस्थित जीवाओं की लंबाई बराबर होती है एक वृत्ति के चाप दौरा, अंतरित कोंड के परिणाम और प्रमय एक वृत्ति की जीवा और चाप के बीच निम्नलिखित सम मन्द होता है यदि वृत्ति की दो चीवाएं बराबर हैं तो उनके संगत, चाप, सर्वांग सम होंगे विलोमता यदि दो चाप बराबर हों तो उनकी संगत जीवाएं बराबर होती हैं दूसरा परिणाम यह बताता है कि एक वृत्त के सरवंग समचाप यानि समाब चाप केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करते हैं इसकार्थ है कि एक वृत्त की जीवा द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण उस जीवा के संगत चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण के बराबर होता है. एक चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण और वृत्त के एक बिंदु के बीच संबंध. ओ केंद्र वाला एक वृत्त खींचिये. चलबना कीजिये कि PAQ एक चाप है और P वृत्त का कोई बिंदु है. यदि हम केंद्रिये कोण POQ और चाप द्वारा वृत्त के शेशभाग पर बनाया गया कोण PBQ मापें, तो हम देखते हैं कि कोण POQ बराबर 2 कोण PBQ. इस कतिविधी से हमें प्रमय प्राप्थ हुआ. प्रमय किसी चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण प्रित्त के शेश भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है. आईए इसे सिध्ध करते हैं. दिया है. ओ केंद्र वाले वृत्त का चाप AB केंद्र पर कोण AOB अंतरित करता है. और शेश भाग के बिंदु P पर कोण APB अंतरित करता है. कोण AOB बराबर दो. कोण APB सिध्ध करने के लिए दिये गए समीकरण में स्पष्टता हमारे पास तीन इस्थियां हैं. इस्थिती एक AB एक लगुचाप है. इस्थिती दो AB एक अर्धिवृत्त है. इस्थिती तीन AB एक दीर के चाप है. रचना P O को मिलाइए और इसे बिंदू Q तक बढ़ाइए. उपत्ति याद कीजिए कि एक त्रिभुच का बहिश कोण उसके दो संगत सम्मुक अंता कोणों के योग के बराबर होता है. अता हमारे पास है कोण Q O B बराबर है कोण O P B जमा P B O के. समीकरण एक त्रिभुच O P B को ध्यान में रखते हुए. कोण A O Q बराबर है कोण A P O जमा P A O के. समीकरण दो त्रिभुच A P O को ध्यान में रखते हुए. साथ ही O B बराबर O P. ये एक वृत्तिकी त्रिचाएं हैं. जिसका ताथपर है कोण O P B बराबर है कोण P B O के. और O A बराबर O P. ये एक वृत्तिकी त्रिचाएं हैं. जिसका ताथपर है कोण A P O बराबर है कोण P A O के. इस प्रकार समीकरण एक और समीकरण दो को कम करने पर कोण Q O B बराबर है दो, कोण O P B समीकरण तीन. कोण A O Q बराबर है दो, कोण A P O समीकरण चार. समीकरण तीन और चार को जोडने पर हमें प्राप्थ होता है कोण A O Q जमा कोण Q O B बराबर है दो, कोण A P O जमा कोण O P B. जिसका तात्पर है कि कोण A O B बराबर दो, कोण A P B. स्थिती तीन के अनुसार प्रतिवती कोण A O B बराबर है दो, कोण A P B. इस प्रकार ये सिद्ध हुआ. अर्ध व्रित्थ का कोण प्रमाएं अर्ध व्रित्थ का कोण समकोण होता है मान लिजिए O केंद्र का एक व्रित्थ है एक अर्ध व्रित P A Q और इसके चिनित कोण P B Q की कलपना कीजिए दो कोण P B Q बराबर कोण P O Q क्योंकि हम जानते हैं कि एक व्रित्थ की जीवा द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण उस जीवा के संगत चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण के बराबर होता है लेकिन कोण POQ बराबर 180C डिग्री क्योंकि PQ वृत्त का व्यास है दो कोण PBQ बराबर 180C डिग्री कोण PBQ बराबर 90C डिग्री समान वृत्तिखंड के कोण प्रमय वृत्ति के एक वृत्तिखंड के कोण बराबर होते हैं दिया है O केंद्रवाला एक वृत्त और जीवा PQ या चाप POQ से एक ही वृत्त खंड में अंतरित कोण PRQ और कोण PSQ सिद्ध करना है कोण PRQ वराबर कोण PSQ रचना O P और O Q को मिलाईए उपत्ति चुगी वृत्त की जीवा दोरा केंद्र पर अंतरित कोण उस जीवा के संगत चाप दोरा केंद्र पर अंतरित कोण के बराबर होता है इसलिए हमारे पास है कोण POQ बराबर 2 कोण PRQ इसे एक के रूप में चिनहित कीजिए और कोण POQ बराबर 2 कोण PSQ इसे 2 के रूप में चिनित कीजिए एक और 2 से हमें प्राप्त होता है 2 कोण PRQ बराबर 2 कोण PSQ कोण PRQ बराबर कोण PSQ चक्रिये चतरभुज यदि किसी चतरभुज के चारों शेशों से होकर जाने वाला एक वृत्त हो तो उसे चक्रिये चतरभुज कहते हैं इस साक्रिती में PQRS एक चक्रिये चतरभुज है प्रमय, चक्रिये चतरभुज के सम्मुख कोणों के तत्यक युग्म का योग 180C डिक्री होता है दिया है एक चक्रिये चतरभुज ABCD सिद्ध करना है कोण BAD जमा कोण BCD बराबर कोण ABC जमा कोण ADC बराबर 180C डिक्री रचना, AC और DB खीजिए उपत्ति, कोण ACB बराबर कोण ADB और कोण BAC बराबर कोण BDC क्यूंकि ये A के ही वृत्तिखंड के कोण है इसलिए कोण ACB जमा कोण BAC बराबर कोण ADB जमा कोण BDC बराबर कोण ADC कोण ABC को दोनों सिरों पर जोडने से हमें प्राप्त होता है कोण ACB जमा कोण BAC जमा कोण ABC बराबर कोण ADC जमा कोण ABC लेकिन कोण ACB जमा कोण BAC जमा कोण ABC बराबर 180 डिगरी क्यूंकि एक तरभुच के कोणों का योग होता है 180 डिगरी इसलिए कोण ADC जमा कोण ABC बराबर 180 डिगरी इसलिए कोण BAD जमा कोण BCD बराबर 360 डिगरी घटा कोण ADC जमा कोण ABC बराबर 180 डिगरी इस प्रकार यह सिद्ध हुआ इस प्रमय का विलोम भी सत्य है जिसके अनुसार यदि किसी चत्रभुज के सम्मुख कोणों के एक युग्म का योग 180 डिगरी हो तो चत्रभुज चक्रिये होता है क्या आप जानते हैं? वृत्य केवल एक पक्षिये आकार वाला क्षेत्र होता है एक सीधी रेखा आपरिमित क्षित्रवाला एक वृत्य होती है वृत्य में कोई कोण नहीं होता एक वृत्य में सम्मिती रेखाओं की आपरिमित संख्या होती है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं एक वृत्य किसी तल के उन सभी बिंदूं का समो होता है जो तल के एक स्थिर बिंदू से समान दूरी पर हो एक वृत्य की बराबर जीवाएं केंदर पर बराबर कोण अंतरित करती है यदि किसी वृत्य की दो जीवाएं केंदर पर बराबर कोण अंतरित करें तो जीवाएं बराबर होती है किसी वृत्य के केंदर से किसी जीवा पर डाला गया लंब उसे समदूई भाजित करता है केंद्र से होकर जाने वाली और किसी जीवा को समध्वी भाजित करने वाली रेखा जीवा पर लंब होती है एक वृत्त के केंद्र से समानदोरी परिस्थित जीवाएं बराबर होती है एक वृत्त के केंदर से समान दूरी परिस्थित चाप बराबर होते हैं तीन अस रेखिये बिंदों से जाने वाला एक और केवल एक वृत्त होता है किसी वृत्त के सरवांग सम चाप केंदर पर बराबर कोण अंतरित करते हैं किसी चाप दौरा केंदर पर अंतरित कोण उसके दौरा वृत्त के शेश भाग के किसी बिंदो पर अंतरित कोण का दुगना होता है एक वृत्त खंड में बने कोण बराबर होते हैं अर्ध वृत्त का कोण सम कोण होता है चक्रिये चत्रभुज के सम्मुख कोणों के प्रत्यक युग्म का योग 180 डिग्री होता है यदि किसी चत्रभुज के सम्मुख कोणों के किसी एक युग्म का योग 180 डिग्री हो तो चत्रभुज चक्रिये होता है